हैं है अब इस अब आप सब लोग उमीद करते हैं प्यारे बच्चों सबी लोग बहुत ही बढ़ियां होंगे आप सबी लोग बहुत बहतर होंगे जल्दी से आजाओ बेटे सबी लोग पटा फट आज idiom के सेशन को आगे बढ़ाएंगे आज idiom की बड़ी कुप सरसी कहानी है इसको आगे ले कर जाएंगे और खूब मज़ा आएगा आपको चले भी आज श्टार्ट करते हैं आज श्टार्ट का एक राजा था उसकी कुछ कमजोरियां थी है ना तो एकलीज हील का मतलब होता है इस स्मॉल बट फैटल वीकनेस कोई एक ऐसी चोटी सी कमजोरी आपकी जो आपके लिए बहुत ही खतरनाक है जानलेवा है आपका जो कमजोर पक्ष होता है उसी को क्या बोलते हैं एकलीज हील बोलते हैं जैसे बच्चे जब तयारी करते हैं एक्जामिनेशन की तो इंग्लिश लेंग्विज की जब अपने बात करते हैं इंगलिश लैंगविज उनके लिए हमेशारी सही एक एक फ्छोटी सी प्रबलम है लेकिन वो जाननलेवा प्रब्लम बन जाती है क्यों मन जाती है इसलिए बन जाती है क्योंकि हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं विनोद जी बता लेकिन इसकी जान तो ले लेगा ना जिसको मच्छनों से एलर्जी है ना तो एकलीज हील का मतलब ही होता है small but fatal weakness बहुत ही कमजोर पक्ष बहुत ही कमजोर चीज जो आपको बरबाद भी कर सकती है उसे क्या बोलते है एकलीज हील ओके है नमबर दो पर आपके सामने लिखा हुए क्या add fuel to the fire add fuel to fire add fuel to fire अब देखने से ही पता लग रहा है अब देखो यह आग जल रही है अब fire में अगर आप fuel डालोगे तो क्या होगा आग बढ़क जाएगी बहुत जादा तो add fuel to fire का क्या मतलब है to make a matter worse कि किसी भी situation को और जादा खराब कर देना उसे क्या बोलते हैं उसे बोलते है add fuel to fire क्या बोलेंगे add fuel to fire क्या बोलेंगे add fuel to fire ठीक है ना तो इसे को बोलते है add fuel to fire जैसे कई बार मम्मी भी करती ना ये काम कि पापा तो आपको डांट रहे होते हैं और मम्मी पापा को एक पुरानी ऐसी बात याद दिलाती है जिससे फिर आपकी बटाई ज़्यादा होती है ना तो इसको बोलते है add fuel to fire यानि to make a wet matter worse किसी situation को और ज्यादा खराब कर देना ठीक है नमबर तीन पर देखो क्या लिखा हुआ है नमबर तीन पर आपके सामने लिखा हुआ है एन आम चेयर जोब आम चेयर जोब कैसे होगी आम चेयर देखो चेयर दो तरह की होती है एक तो ज आम कुछ नहीं करना तो आम चेयर जोब का मतलब होता है good income job with high comfort एक ऐसी जोब जो बहुत ही ज्यादा पैसा आपको देती है लेकिन साती साथ आपको comfortability भी बहुत ज्यादा देती है तो उसको बोलते हैं आम चेयर जोब क्या बोलते हैं आम चेयर जोब एक ऐसी जोब जिसके अंदर पैसा भी बहुत है लेकिन comfortability बहुत ज़्यादा है तो उस तरह की जोब को क्या बोलते हैं उस तरह की जोब को बोलते हैं आम चेयर जोब क्या बोलते हैं आम चेयर जोब याद रहेगी बात आम चेयर जोब का क्या मतलब हो गया कि बहुत ही comfort और high income की जो जोब है उस to grind या an axe to grind जो भी आप बोलते हो उसको an axe to grind का क्या मतलब होता है an axe to grind का मतलब होता है something done for selfish reasons जब आप कुछ काम करते हो क्योंकि वहाँ पर आप अपना particular स्वार्थ सिद्ध करना चाहरे हो तो उससे बोलते है to grind जैसे बच्चे को अपनी क्लफी खिला रहा है अपनी आइस जोटे चोटे-पच्छे का कभी किसी को अपने चोटी शेर कर रहे is को घख डेता हूँ इसको थोड़ी से आइसक की करता हो तो आप उसको देते हो एक चोकलेट और एक अपने पास रखते हो और फिर उसको क्या बोलते हो कि पहले तेरी चोकलेट खाते हैं फिर मेरी वाले चोकलेट खाएंगे तो आप उसकी भी खा जाते हो और लास्ट में अपनी तो उसको देते ही नहीं हो तो यह होता है एक्स टू क्या बोलेंगे X to grind कि यह कुलाडी तब ही चलेगी कि मेरे कुछ फाइदा होगा मैं कुछ ग्राइंड कर पहूँगा मैं कुछ चीजहें कठा कर पहूँगा मुझे कुछ extra benefit होगा तो उसको बोलते हैं X to grind क्या बोलेंगे एक्स टू ग्राइंड ओके हैं, ओके हैं, नेक्स देखो, नमबर पाँच पर चलते हैं वहिया, नमबर पाँच पर आपके सामने बहुत ही खुबसूरत सी एडियम लिखी हुई है, and iron will, will क्या होता है, will, will power होती ना आदमी की, will power का मतलब क्या होता है, इच्छा शक्ती, और iron will, iron का मतलब होता है, strong, तो iron will का मतलब क्या, iron will का ही मतलब है, strong will power, जब किसी इनसान की will power बहुत strong होती है, तो उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है, an iron will, क्या बोला जाता है, an iron will, क्या बोला जाता है, an iron will, क्या बोला जाता है, an iron will, है ना जिसे देखो, अब यह जो इनसान है, इसने सोच लिया कि इस बार नौकरी लगना है तो लगना ही है और जैसे इस बार मैंने सोच लिया कि बच्चों की अंग्रेजी को बहुत बड़े लेवल पर मजबूत करना है तो करना ही है तो इसको क्या बोलते हैं इसी को बोलते हैं आयरन विल क्या बोलेंगे आयरन विल तो आयरन 6 पर चलते हैं, number 6 पर के लिखा हुए? number 6 पर लिखा हुए, आशिकों के लिए जबरदसत idiom आई है, an old flame या an old और छो idiom है ना, इस idiom का क्या मतलब होता है? इस idiom का मतलब होता है कि जो आपका कोई पुराना प्यार है, जैसे likes देखो ये इंसान बैठा है, कार्टून बना के बठा है, हमने दिखाया आपको और इसको अपनी प्यार बरी यादे आ रही है ये याद कर रहा है कि एक जमाना था मैं भी कभी अक्षकुमार हुआ करता था मेरी जिन्दगी में भी एक प्रिंग का चोपड़ा हुआ करती थी तो ओल्ड फेम का मतलब क्या होता है ओल्ड फेम का मतलब यही होता है कि कोई ऐसी चीज ए परसन विद हूम वन हैड रोमेंटिक रिलेशन्शिप इन दे पास्ट कि जब कोई ऐसा इंसान जिसके साथ आपके पुराने बहुत अच्छे प्यार के संब्द थे तो उसको क्या बोला जाता है उसको बोला जाता है एन ओल्ड फ्लेम क्या बोला जाएगा एन ओल्ड फ्लेम क्या बोला जाएगा एन ओल्ड फ्लेम याद रहेगी बात ठीक है आशिकों आगे बढ़ जाएं नंबर साथ पर चलते हैं नंबर साथ पर देखो नंबर साथ पर लिखा हुए an old head on young shoulders an old head on young shoulders भाया इसका क्या मतलब होता है a child or young person who thinks and talks like an older and experienced person है ना कुछ लोग नहीं होते जो अपनी उम्र में अपनी उम्र से ज़्यादा समझदार होते हैं है ना या अपनी उम्र से ज़्यादा जिम्मेवारियां उनके उपर होती है तो ऐसे लोग क्या होते हैं ऐसे लोग उनको बोलते हैं an old head on young shoulders क्या बोलेंगे भी एच जैसे जैसे बढ़ रही है तो वो भी बहुत कमजोर होते जा रहे हैं तो हमें उनकी मदद करनी है तो वो क्या करते हैं बहुत अच्छे से बढ़ाई करते हैं अपने काम से काम रखते हैं तो ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं ऐसे लोगों को बोला जाता है एन ओल्ड ह में बारियां आपके उपर आ जाती हैं तो उसको बोला जाता है an old head on young shoulders या एक ऐसा इंसान जो अपनी उम्र से जद़ समझदारी की बाते करता है उसको भी क्या बोला जाता है old head on young shoulders या दखना भाया अच्छी idiom है ये ठीक है बिल्कूल एक दम बढ़िया idioms वो चीथी examination में दिखने वाली idioms में आपको पढ़ा रहा हूँ next देखो क्या लिखा हुए next लिखा हुए number 8 पे an olive branch क्या लिखा हुए olive, olive branch olive oil आता ना एक आता है कि नहीं आता है तो olive branch का मतलब क्या होता है peace request peace treaty जब आप किसी किसे शान्ती का निवेदन करते हैं तो उसको बोलते है olive branch क्या बोलते है olive branch क्या बोलते है olive branch जैसे देखो ये इंसान है इश्वर से पराथना कर रहा है कि भीया सब कुछ क्या रखो, शान्ती से रखो, दुनिया बड़ी शान्ति चलती रहे तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं ओलिव ब्रांच क्या बोलेंगे बिटा ओलिव ब्रांच क्या बोलेंगे ओलिव ब्रांच तो ओलिव ब्रांच का क्या मतलब होता है पीस की रिक्वेस्ट पीसफुल रिक्वेस्ट कहलो या पीस ट्रिटी कहलो श से क्या बोलते हो olive branch याद रहेगी बात आगे बढ़ो नेक्स देरक है apple of discard discord apple of discord discord क्या होता है जगड़ एपल of discord क्या होता है जगड़े का कारण होना जगड़े का क्या होना अब देखो जैसे यह 4G 5G spectrum है अब यह जगड़े का कारण बना हुआ बहुत सारी companies के बीच में आपस में लेकर है न तो इसी को क्या बोलते है apple of discord यानी matter of dispute जिसकी वजह से कोई matter बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है तो उसको क्या बोला जाता है उसको बोला जाता है apple of discord क्या बोला जाता है apple of discord क्या बोला जाता है apple of discord यानी जगड़े का कारण होना है न जैसे मानलों कि दो लड़के हैं उन दोनों का जगड़ा हो गया दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे लेकिन एक देवी के आने की वज़े से जिन्दगी में उन दोन of discord क्या बोलेंगे apple of discord क्या बोलेंगे apple of discord याद रहेगी बात आगे बढ़ जाओ नंबर 10 पर चलते हैं नंबर 10 पर आपके सामने लिखा हुआ है apple of once eye apple of once eye apple of once eye का मतलब है जो सभी को अच्छा लगे very very loveable dearest one जो होता है उसको बोलते है apple of once eye क्या बोलते है apple of once eye अब देखो यह छोटे छोटे क्या है पपीज है यह सब के सब इसी बच्चे के साथ रहना चाहते हैं क्योंकि बच्चा बड़ा ही क्या है क्यूट सा बच्चा है इसी के पास सब रहना चाहते हैं तो इसी से सब के सब पपीज से बड़ा जैसर आधेश ने में पढ़ी थी तो देखो इस तरीके से अगर आप पढ़ते हो ना इसका मतलब आप पुरानी चीज़ों को पढ़ने के बाद भूलते नहीं हो उनके उपर जदा फॉकस रखते हो तब आप अच्छी तरीके से आपकी study हो सकती है, जब आप कोई भी नई चीज़ पढ़ते हो, उसके साथ साथ पुरानी चीज़ों को पढ़ते हो, तो तभी आप apple of once आई बन पाओगे, यानि very loveable cup बन पाओगे, सबी की आँखो के तारे कब बन पाओगे, teachers के favorite cup बन पाओगे जब आप क्या करोगे, अपनी काम को बार बार repeat करते रहोगे, ठीक है, आगे चलो उसके बाद number 11 पे देखो, number 11 पे देखो फिर ये आगई, ये भी आपने पड़ी हुई है, apple pie order याद है ना आपको, apple pie order का मतलब क्या होता है apple pie order का मतलब होता है, बिलकुल अच्छी condition में होना साफ सुतरी condition में होना, उसको क्या बोलते है apple pie order बोलते है, आप जैसे देखो, यहाँ पर ये इनसान है ये अपनी गाड़ी के टायर चेक कर रहा था, इसमें देखा अप बिल्कुल टायर तो बिल्कुल क्या है, apple pie order में है बिल्कुल ठीक condition में है, उसको क्या बोलेंगे डिस होती है, बिल्कुल एक बढ़ी है condition में होता है तो apple pie order का मतलब यही होता है कि जब आप बहुत अच्छी condition में होते हो तो उसको बोलते है apple pie order क्या बोलते है apple pie order ओके next देखो next दे रखा है at a loss क्या दे रखा है at a loss अब 11 नमबर पे 12 नमबर पहना आपने at a loss क्या होता है यह देखो यह भी मैंने आपको पढ़ाई थी इसी के जैसी एक और पढ़ाई थी अगर आपको याद हो तो at c याद है के नहीं है एक idiom अबने यह भी तो पढ़ी थी ना at c याद है at c और at a loss एक ही बात है क्या मतलब है जब आप बहुत जदा puzzle हो जाते हो to be unable to decide जब आप सोच नहीं पाते हो कि मुझे क्या करना है कैसे मैं करूँ आप बहुत जदा आपको dilemma की situation में पाते हो decide नहीं कर पाते हो तो उसको बोलते है at a loss जैसे examination में आपके साथ कई बार होता है कि मालो चार option है a b c d आपने दो option काड़ दी है a और b ये इनसान है बड़ा métी और लग रहा है कि यह सवाई करें नहीं करें जैसे ये इनसान है इसको समझ्झ में आरा रहा कि यह आप shirt इतना मोटा हो गया मैं shirt फूरी नहीं आरी अब क्या करूं मैं shirt को निकाल दूं कर नई shirt लेके रहा हूँ तो इसी को क्या बोलते हैं इसी को बोलते हैं at a loss क्या बोलेंगे at a loss और इसी की जैसी idiom हमने at cb पड़ी थी बंजी जी thank you so much प्यारे बच्छों आगे बढ़ जाते है at a loss का क्या मतलब होता है to be unable to decide आगे बढ़ो बेटा 30 number पर 13 number बढ़िया बहुत ही बढ़िया at a pinch at a pinch अब देखो at a pinch से आपको याद आ रहा है pinch of salt भी अपने गिडियम पड़ी थी जब अपने किसी चीज में suspect रखते हैं संदेय रखते हैं और वहीं से कौन से बन गई at a pinch pinch क्या होता है चुटकी लगाते हैं न किसी को अपने चूंटी चूंटी लगा देते हैं तो at a pinch जिसको चूंटी काटते हैं उसको तो वह समस्या हो जाती न कि यार ये चूंटी कैसे काट दी सने मुझे है न तो at a pinch का मतलब यह होता है इन a trouble बहुत ज़्यादा समस्या में होना अब जैस जाता है उसको बोला जाता है at a pinch क्या बोलते हैं at a pinch अदेशी करें सब्सक्राइब बिल्कुल कह सकते हो आप यह भी इसका एक एडियम बनता है बहुत बढ़िया ऐसे पढ़ाई करोगे तो selection पक्का हो जाएगा बहुत नेक्स देखो 14 नंबर पर चलते हैं 14 नंबर पर कर इस आदमी के साथ मत घूमा कर क्यों ना घूमा कर आप ममी से बस्तों क्यों ना घूमा कर ममी बोलती है अच्छा लड़का नहीं है इसके सब दूर रहना है इससे एक हाथ की दूरी बना कर रहना है ना तो इसी को बोलते हैं at arm's length क्या बोलते हैं at arm's length avoid becoming too friendly जरूरत से ज्य इससे दूर रह रह रही है at arm's length है या नहीं यह देवी जो है इस से दोत्ती नहीं कर ना जाती है इस के साथ कोई भी अच्छे relationship को maintain कर ना चाहती है वहां बहुत बड़ी आ बढ़िया इडिया मैं है ऐट ड़्ड्ड ड्रौन पहले बताएं तो आपकी किसी से बहुत ही कटर दुष्मनी होती है आपकी डेगर्स का मतलब ही खंजर होता है तो आप खंजर अपने हाथ में दब लगते हैं जिसके खंजर तो आप उसी को लगाते हैं जिसके आपकी खतरनाक दुश्मनी है अब जैसे देखो यह एक देवी और यह देवता है आपसमेहन की बिल्कुल नहीं बनती है तो यह दूसरे गला गोटने की कोशिश कर रहे हैं तो इसी को क्या बोला जाता है इसी को बार एक्जामनेशन में देखी जा चुकी है अक्सर यह एक्जामनेशन का पार्ट बनती है ठीक है ना नेक्स देखो कितना नंबर पर जल रहे हैं 16 पर 16 नंबर पर देखो क्या लिखाव है एटईज गला बहुत बढ़ी आइडेम है एटईज का मतलब होता है बिल्कुल शान्त रहना जैसे आपने कई बर सावधान विश्राम यह देखा ना तो विश्राम का जो स्टेट होता है उसको एटईज बोलते हैं बिल्कुल शान्ती में रहना जब आपके पास कोई भी प प्रिकार की चिंता नहीं है, एक सारी anxiety और pain से आप पुरी तरह से दूर है, तो उसको बोला जाता है, at ease, क्या बोलेंगे बेटा, at ease, क्या बोलेंगे, at ease, क्या बोलेंगे, at ease, है न, इसे देवी देखो, हवा में उडान भर रही है, गाना गा रही है, आज मैं उपर आसमा नी क्या बोलेंगे, at ease, क्या बोलेंगे, at ease, क्या बोलेंगे, at ease, याद रहेगी बात, आगे बड़ो, किता नमर होगे, 17 नमर, 17 पर देखो भी, हाँ, 17 में आपके सामने लिखा हुए है, at once finger tips, at once finger tips, अपने बोलता है, tips पे मुझे यह चीज़े आद है, जैसे मैं आपको बोलत होना, जैसे tense है, आपको tips पर होने चाहिए, जैसे मैं बोलता हूँ कि pronoun की table है, आपको हमेशा tips पर होने चाहिए, आपको हमेशा आपके दिमाग में होनी चाहिए, कोई आपसे बुचले possessive objective क्या है, तुरंद आपके दिमाग से निकला चाहिए, my, are, your, his, her, it's there, बुचले प photographer है, इस photographer को पता है कि कहाँ पर photo ली जाए, कैसी photo ली जाए, जिससे photo बहुत ही बढ़िया आ जाए, है ना, तो उसको बोलते है क्या, उसको बोला जाता है भईया, at once finger tips, at once finger tips, यानि किसी चीज़ की आपको पूरी तरह से knowledge है, आपको पूरी तरह से उस चीज़ के बारे में जानकरी, आपको पता है वो चीज़ कैसे कैसे होगी, तो उसको क्या बोलते है, उसको बोलते है, at once finger tips, thank you so much, शितीज, thank you so much, आगे चलते हैं बेटे, next के उपर, 80 number पे, बहुत प्यारे बच्चे हो तुम लोग है ना, चलिए, mediums बेटा, इतनी मजबूत कर लो अपनी, कितन असान है देखो, इसमें कोई ज़्यादा efforts तो लगते नहीं है, आप कोई पता लग रहा है, दूसरा अब ये pictorial method से थोड़ी चीज़ें और भी असान हो जाती है, तो इससे आप इनका पस enjoy करो, अराम सेन को लिखो, और इनको full memorize करो, जितना कर सकते हो अपने अंदर है ना, ये चीज़ें आपको बहुत स्ट्रॉंग मना देंगी, आपके अंदर confidence पैदा कर देंगी, अजय से लिखा होगा है, at once wits end, wits क्या होते है, विट्स वही अभी अपने ने पढ़ा था, iron will, याद है कि नहीं याद आपको, iron will का मतलब मजबूती से शक्ती, wit होता है, आपकी बात होती है, है ना, presence of mind होता है, और एक का मतलब क्या होता है, power of speech होती है, तो at once, wit end का मतलब क्या है, जब आपकी wit end हो जाती है, तो आप at c हो जाते हो, या आज ही हमने इसके लिए एक और idiom पड़ी थी, at a loss, याद है कि नहीं आपको, at a loss, at a c, ये सब एक ही तरह क idiom का क्या मतलब होता है, to be puzzled, confused, या perplexed, perplexed का मतलब ही होता है, पूरी तरह से क्या हो जाना, confused हो जाना, जैसे ये आदमी देखो, अब इसके सामने कोई situation होई होगी, जिसमें इसको समझ नहीं आ रहा है, आप क्या करों, confused होगा, इसने अपना सिर पकड़ लिया, अपने ब मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा, तू देख ले, भाई, कैसे करना है, तो उसी को बोलते है, at once, wits, and, जब आप पूरी तरह से puzzle हो जाते हो, confused हो जाते हो, कुछ समझ नहीं आ रहा है, आपको किसी चीज़ के बारे में, कि life के फैसले कैसे लेने है, उसको बोला जाता है, at once, wits, and, अब देखो, एक ही जैसे तीन एडियम हो गई, है न, अब जैसे अनुने लिख दिया, जैसे मैंने लिखा, at sea, at loss, at once, wits, and, अब ये धीरे-धीरे, automatically दिमाग में ऐसे गुलती चली जाएंगी, कि आपको याद नहीं रखनी पड़ेंगी, ये ज़्याद लंबे सम at sixes and sevens, sixes and sevens का मतलब क्या, जैसे अब देखो, ये toy हैं, चोटे बच्चों के, ये चोटे बच्चों के खिलोने, अगर आपने कभी देखो, जैसे मेरा भी एक चोटा सा बेटा है, वो मेरा बेटा भी क्या करता है, चीजों को उसको भी sixes and sevens में रखना बड़ा अच्छा and sevens, और देखो, आदेश ने अपने को एक और बता ही कौन सी, हेल्टर, स्केल्टर, बिल्कुल सही बोला, हेल्टर, स्केल्टर भी इसी के जैसे इडियम होती है, हेल्टर, स्केल्टर बोल दो, at sixes and sevens बोल दो, एक ही बात है, कि जब आप चीज़ें बिल्कुल disorder तरीके से disorderly रखते हैं, कोई manage नहीं करते हैं चीज़ों को, कोई चीज़ कहां है, कोई चीज़ कहां है, है ना, वैसे अपनों को तो वही चीज़ ओडर में लगती है, अब जैसे अपनी आदत होती है, कि लड़कों की खास तरपर होती है, कि वो चीज़ों को जहां पर भी गिरा देत यहां फैंक देते हैं वहीं से चीज़ें उठाते हैं है ना तो लेकिन मम्मी घर वाले चीज़ों को संभाल के जब रख देते हैं तो हमें पर ढूंड़ने में बड़ी दिक्कत होती है तो sixes and sevens का यही मतलब होता है कि जब आप चीज़ों को disorder तरीके से हेल्टर सकेल्टर है इशके 20 नमर पर देखो 20 नमर पर आपके सामने लिखा हुए एट स्टेक क्या होता है चेज़ों कोई चीज अपनी दाप पर लगा देते हो और उस चीज में बहुत ही ज्यादा रिस्क होता है न तो उसको बोला जाता है at stake, क्या बोलते है, at stake, क्या बोलेंगे, at stake, जैसे देखो, ये इन्सान देखो, अब इसने पैसों के लिए क्या रसी पर चल रहा है, अपनी पैसों के लिए जान को क्या लगा रुखा, at stake कर राखा है, जान चली जाये, जान भी जा सकती है, अगर एक कदम इदर से उदर हो गया है ना लेकिन इस आदमी की iron will कितनी जबर्दस्त होगी ना iron will होगी तब ही तो यह ऐसी अरकत कर रहा है मजबूत इच्छा शक्ती होते है जिसकी वह यह ऐसी अरकत कर पाता है तो at stake का मतलब होता है किसी चीज़ को दाप पर रख देना at risk रिस्क या insecure आप कह सकते हो तो उसको बोलते हैं at stake यानि दाप पर लगा दिया आपने उसे बोलेंगे at stake क्या बोलेंगे at stake ठीक है उसके बाद आगे चलते हैं next पर next देखो लिखा हो है at the 11th hour क्या लिखा हो है at the 11th hour at the 11th hour का क्या मतलब होता है 12 गंटे होते हैं दिन में 11 गंटा 11 बजने के बाद 11th hour चलना स्टार्ट हो रहा है तो at the 11th hour का मतलब होता है at the last moment पे कोई काम करना है ना जैसे मालो ये गाड़ी वाला आदमी गाड़ी लेके जा रहा था अपनी सामने से एक और बच गया है वरना वो सारी की सारी जो लकडियां थी उसके उपर गिर जाती तो at the 11th hour का मतलब ही होता है at the last moment में कोई काम करना ठीक है और जैसे कई बार आपने देखा होगा कई बार आपने देखा होगा कि जैसे जब भी examination के form बरने होता है तो मान लो examination की date है पंदा तरीक तो अपने के करते हैं पंदा तरीक कोई बरेंगे तो उसी को बोलते है at the 11th hour अंतिम शणों में कोई काम करना मतलब time खतम ही होने वाला था तो उसी को करना चलिए class के बार मैं बता दूँगा आपको कौन सी novel पढ़नी है तो फिलाल के लिए तो समझ लो at the 11th hour का क्या मतलब होता है कि एकदम last moment पर जब अपने कोई काम करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं at the 11th hour क्या बोलेंगे at the 11th hour याद रहेगी बात ठीक है कितनी हो गई 21 नेक्स्ट पर देखो 22 22 कितनी जबरदस्ट इडियम है ये वह या बैक्स्टेर्स गॉसिप बैक्स्टेर गॉसिप तो आपको पता ये बाते बनाना होता है बैक्स्टेर गॉसिप क्या होती है बैक्स्टेर गॉसिप का मतलब होता है कि जब आप talk amongst servants या unfair talks जब आप पीट पीछे किसी की बुराई करते हो ना तो उसको back stair gossips कहते हैं आम तर पर ये कहां से बनी देखो क्या होता है आपको पता है European culture को हमने बहुत आडप्ट किया तो वहाँ पर क्या है कि जैसे जो भी मतलब जहां के servants होते थे तो उनको जो room दिया जाता था वो stairs के आसपास ही दिया जाता था तो वहाँ पर बैट कर सब लोग आपस में क्या करते थे अपने मालिक की बुराई करते थे कि क्या बाचित करते थे वहाँ पर या बुराई भी करते थे तो उसे को बोलते हैं back stair gossip गोसिप तो आप जानते ही हो बाते बनाना होता है किसी के लिए तो back stair gossip का मतलब हो गया कि जब आप क्या करते हो unfair talks करते हो ऐसी बाते हैं जो fair नहीं है वो करते हो या फालतों की बाते करते हो या किसी की बुराई करते हो तो उसको बोलते हैं back stairs gossip सेइप क्या बोलते हैं ऐग स्णीय रहे हैं चलीभी है नेक्स सलते हैं 23 पर उधों ट्वंटी सर्ड है आपके सामने आ AGA omega ओंसा ब्लट बेटoplड ब्लड बैड ब्लडब भी होता है जब आपकी किसी से बहुत करवाहत बर होते एनाम की का शत्रों पडाओं लगता है दोनों को पसंद आने वाली देवी एक ही है उसी नजर से देख रहे हैं तो इसी को बोलते हैं ब्लड क्या बलते हैं Bad Blood अब देखो इसके जैसे आपने कौन-कौन सी इडियम पढ़ाई इसके जैसे आपने एक इडियम आपने पढ़ी थी अभी भी पड़ी ना आपने कौन से इडियम पढ़ी थी इसके जैसे बताओ जल्दी से एट डेगर्स ड्रॉन पढ़ी थी एक तो devil's advocate तो वो होता है जो गलत का साथ देता है कि situation को पढ़ाने बढ़काने के लिए वो होता है devil's advocate तो green knight तो jealous feel करने वाला होता है है ना पढ़ाई करा आगरो याब क्या आगरो hostility hostility के लिए बहुत सारी idioms अपने पढ़ी है ठीक है बैकेज क्या होता है जब आप बैकेंड बैकेज के साथ जाते हो जो बैकेंड बैकेज का मतलब होता है with all belongings जो भी आपकी चीजें उन सबके साथ समेट लिया जैसे अभी कोरोना वाइरस की जब क्या आई जब कोरोना वाइरस आया था शुरू-शुरू में कोविट-19 जब आया जितने भी लोग ते जो दूसरी जगाहों पर रह रहे थे वन्होंने अपना बोरिया विस्तर समेट लिया उनको पता था कि बहुत लंबे समय तो लोग डाउन आएगा और इसका बहुत ही कॉम्देकेशन बहुत call क्या सकते हैं तो अपना बोरीय विस्तर समेट चेहां पहुंच गाये अपने अपने घर चले ज आए तो इसी को बोलते हैं bag and baggage क्या बहुत बाद आगे देखो आगे लिखा हुआ है BAKER'S DOZEN अब देखो है BAKER'S Dozen अब dozen में तो चीजें कितनी होती है 12 होती है लेकिन BAKER'S Dozen को होता है अब देखो dozen तो 12 का है लेकिन BAKER'S Dozen यह नि Special Dozen है न तो BAKER'S Dozen का मतलब होता है 13 in number जब कोई चीज संख्या में 13 है न उसको बोलते हैं बेकस डर्जन क्या बोलते हैं संख्या में 13 जब कुछीज होती है 13 नमबर तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं बेकस डर्जन क्या बोलेंगे बेकस डर्जन क्या बोलेंगे बेकस डर्जन क्या बोलेंगे बेकस डर्जन क्या बोलेंगे बेकस डर्जन याद रहेगी ना बाद, आगे बढ़ जाओ, कितनी होगी, 25, 25 होगी ना, चलो, 26 पर चलते हैं, 26 पर आपके सामने लिखा हुआ है, बी बॉर्न विदा सिल्वर स्पून इन वन्स माउथ, अब देखो, इसको पढ़ते पढ़ते ही याद हो रही है, कोई जदा दिमाग में रखने वाली बात नहीं है, तो बी बॉर्न विदा सिल्वर स्पून इन वन्स माउथ का क्या मतलब है कि कोई चांदी का चमच लेके पैदा हुआ है, यानि तो बी बॉर्न इन रिच फैमिली, अब देखो यहां पर देखो, अब यह जो छोटे छोटे बच्चे हैं, अब देखो यह कहां कैसी फैमिली में बिलॉंग होए है, जो राजा मारा जाओं की फैमिली है, इसका मतलब इनको जीवन में कोई चिंता ही नहीं, इनको पत कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, उसका तो लाइफ सेट है, है ना, तो उसको बोलते हैं, बॉर्न विदा सिल्वर स्पून इन वन्स माहूत, इसका मतलब बहुत ही रिच फैमिली में बॉर्न करना, बिलॉंग करना, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे, बॉर्न व गाड़ी चलाना अगर आपको है गाड़ी चलाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा ड्राइविंग सीट का मतलब क्या होता है जब सारी की सारे responsibilities आप खुद उठा लेते हैं जैसे यह देवी है यह पुलिस के पास गई कि इनकी इनकी फैमिली के अंदर इनकी फैमिली में किसी का क्या हो गया था मडर हो गया था और यह पुलिस वाले ध्यान नहीं दे रहे थे तो इसने क्या किया इसने का साजी में वारी मैं खुद उठाओंगी बताओ कौन कौन से सस्पेक्ट हैं उन सारों की pictures देखाओ मुझे मैं सारो क्या थाता है be in the driving seat क्या बोलेंगे be in the driving seat यानि bearing all kind of responsibilities is called be in the driving seat क्या बोलेंगे be in the driving seat 28 पर चलते हैं अब बियर्दा ब्रंट बियर्दा ब्रंट बियर्दा ब्रंट क्या होता है यह दो को यह मैंने यह सब ही चीज़ें उठाई ना यह सब यह newspaper की headline से जो जो मतलब आयोए famous articles हैं वहीं से चीज़ें उठाई हैं थाकि आपको बिल्कुल सटीक चीज़ें मिलें कि कैसे examination में headings आती हैं या कैसे news paper पढ़ते हो तो महाँ पे headings देखने को मिलती हैं तो bear the brunt of का मतलब भी होता है to bear the main part of something unpleasant जब आपको किसी बुरी बुरा प्रणाम भोतना पड़ता है ना तो उसको बोलते है bear the brunt of अब जैसे यह आदमी ह बीच में आपने कवर सुनी होगी कि शेर को चिडा रहा था वो या शेर के साथ कुछ बत्तमीजी कर रहा था और एकदम से शेर आ गया अब शेर आ गया तो इसको क्या करना पड़ रहा है यह पहले बत्तमीजी कर रहा था अब यह article मैंने लिया था एक जगां पर मैंने पड बतना पड़ गया उसको बोलते हैं बीचटा बरेंट औफ किसी चीज़ का नेगेटिव कांसेगेंस जब आपकी लाइफ में आते हैं जब आप उनको बीर करना पड़ जाता है तो उसको बोलता है बीचूटे बाई निया चोटी बहान ने मिलके कोई अपराद कर दी है लेक नेक्स्ट क्या लिखा हुए वीट अबाउट अबुश। जाड़ियां होते हैं। तो बीट अबुश का मतलब होता है इधर उदर की फालतू बात करते रहें। तो टॉक इन राउंड अबाउट मेनर सरकम लोकेशन सरकम लोकेशन भी होती गुमा फिरा कर कहना अब जैसे ये दीवी है इससे कोई बात पूची गई इससे पूचा गई क्या करना है इसने सीधी सीधी बात नहीं कि इसने इतने शारे शब्द अपने निकाल दी कुछ बात इधर कह रही है कुछ बात इधर कह रही है जब आप गुमा फिरा कर बहुत सारी बाते करते हो न तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं beat about the bush क्या बोलते है beat about the bush याद रखना भाई या इदर उदर की बाते करना ठीक है आगे चलो जिसका meaning clear ही नहीं होता बिल्गुल सही कहा आपने next 30 number देखो 30 number पर क्या लिखा है beat black and blue beat black and blue अच्छा भी अब beat black and blue का क्या मतलब है beat about the bush ही होता है beat around the bush भी कईवा बोलते हैं around और about लगबग एकी जैसी preparation है about का मतलब भी लगबग होता और around का मतलब भी लगबग होता है इसलिए कई बार confusion हो जाती है लेकिन beat about the bush ही है next देखो beat black and blue अब यह तो पता लग रहा है beat black and blue का क्या मतलब है जब beating mercilessly जब आप किसी को बहुत ही बुरी तरीके से पिटते हैं पिटने के बाद इंसान के साव तक काला नीला हो जाता है कि नहीं हो जाता है ना पिटने के बाद इसकी भी शकल काली पिली नीली हो जाएगी next देखो next कह रहा है beat hollow beat hollow beat hollow का मतलब होता है hollow क्या होता है खाली to defeat thoroughly and convincingly जब आप किसी को बहुत ही आसानी से और बुरी तरह से हरा देते हो ना तो उसे बोलते है beat hollow जैसे पाकिस्तान को हमने बहुत बार कैसे रहा है बहुत ही बुरी तरह से रहा है हमने बहुत बुरी तरह से हम उसको रहा देते हैं जैसे जैसे चोटी चोटी टीम्स खेलती है हमारे सामने कई बार जैसे बंगलादेश जैसी टीम है है बूछी तरह बहुत अच्छी हो गई पहले तो बहुत ही जिम्बाभे है जैसे नीदर लैंड्स है जैसे यह कम जो टीम है तो उनको जब भी कोई टीम बड़ी टीम हरती है तो बहुत दो बुरी बरी तरह से रहती है तो उसको बोलते है बीट होलो का 31 हो गई है ठीक है बिल्कोल कह सकते लिखा हुआ बेकत एंड कोल यहίikkumदय ईडियम thedal repeat हुई है मैंने आपको पहले भी पढ़ाए बेकेंड कॉल का मतलब क्या होता है यहud 테क स्वाप कि चाकरी में रहते हैं ready to obey order instantly जैसे देखो ये आदमी इन सबको order दे रहा है ये सब इसकी चाकरी में लगे हुए है कि भाईया क्या करना है तू भी बता जो तू बताएगा वैसे ही काम करेंगे उसी को बोलते है back and call ये repeat हो चुकी है आपको पता है पिछली classes में भी हमने इसको discuss किया था बहुत अच् और बिलकुल याद रहेगी हमेशा 33 पर चलते हैं 33 देखो क्या लिखा बैड ओफ रोजस अब इसके नाम से ही पता लग रहा है बैड ओफ रोजस के एक बैड जिसके उपर रोजस हो बहुत सारे तो क्या हो सकता है pleasant situation of comfort जब आप अन से बरीवी जिंदगी जी रहे हैं जैसे तो इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे बैड ओफ रोजस तो आप भी कही बार सोचते हो ना कि यार एक बार नौकरी लग जाए उसके बाद फिर ऐसा करूँगा वैसा करूँगा तीन-चार क्रोड रुपे कठे करूँगा और कठे करने के बाद नौकरी छोड़ दूग आट लौकरा और उसको मज़े से रहँगा आराम से इतनी सी जिंदगी है एक आदिवारी तो मिलती है और उसको धंक से जिऊँगा फिर सारे उतपादों का इस्तमाल करूँगा लाइफ के अंदर सब इस बमाल कीया जाएगा देखा जाएगा किस किसके क्या सैज़ ईफक् ठीक है आगे देखो नेक्स लिखो बैड ओफ फॉंस क्या लिखा हुआ है बैड ओफ फॉंस अब देखो यह दोनों मैंने एक साथ इसलिए लिख दी था कि आपको असानी से याद हो जाएं बैड ओ रॉजस के अच्छी एडियम अच्छी जिन्दगी जीना प्लेजन सिटूइशन में होना बैड ओफ फॉंस क्या होता है बैड ओफ फॉंस का मतलब होता है situation of extreme difficulty एक ऐसी सिटूइशन में होना जहां पर बहुत परिशानी है जहां पर बहुत दुख है तो उसको क्या बोला जाएगा Bed of Thorns क्या बोला जाएगा Bed of Thorns क्या बोला जाएगा Bed of Thorns अब आपको खुशन यहां पर तो आपने कोई picture लगाई नहीं रे यहां पर picture लगाने की जुरूरत है नहीं थी हमारी इस वक्त आपकी जिन्दगी जो चल रही हो Bed of Thorns भरी हुई है है के नहीं है 35 पर आगा आप देखोगे लिखा हो है Baggers Description क्या लिखा हो है Baggers Description अब Baggers Description का क्या मतलब होता है Description मतलब किसी चीज़ को बता ना और Baggers मतलब गरीब आदमी होता है अब गरीब आदमी का आप क्या तो उसके बारे में बता पाएंगे तो baggers description का मतलब होता है एक person with no resources एक ऐसा आदमी इसके बद कोई resources नहीं है या फिर आप कह सकते हो कि एक ऐसी चीज़ को आप explain ही नहीं कर सकते हो उसे baggers description कहते हैं और ये भी idiom में आपको पहले पढ़ा चुका हूँ इसलिए मैंने इसकी picture नहीं बनाई गए तो baggers description आपको याद रहना चीज़ क्या मतलब होता है जिस चीज़ को आप explain नहीं कर सकते हैं या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि baggers description का एक मतलब होता है जब किसी इनसान के बद को resources ही नहीं होते हैं जनसादन ही नहीं होते हैं तो उसको भी baggers description कहा जाता है 36 36 पर लिखा हुआ है bell the cat ये तो बहुत बच्पन से सुनते आरे हैं बिल्ली के गले में घहिटी कौन बाद देगा बोलते हैंगे नहीं बोलते हैं bell the cat bell the cat का मतलब होता है taking first step at personal risk jokim उठाना पहली बार में जब आप पहला कदम जब उठाते हो किसी भी तकलीफ की तरफ किसी भी जोकिंग की तरफ उसको क्या बोलते है bell the cat क्या बोलते है bell the cat आप जैसे कई बार आपको देखके लगता है ना कि life में कुछ परिशानी है किसे कुछ बोलना है आपको लेकिन होता है कि बोलेगा कौन इसादमे को है ना उसको बोलते हैं आप office में काम करोगे तो आपको कभी-कभी दिक्कते आएंगी जब वो दिक्कते आएंगी आपकी जिन्दकी में तो आप भी सूचोगे यार कौन कैसे में अपने boss कोई बात ना समझी नहीं हा रहा कौन पंगे ले उस सादमी से है ना तो उसको बोलते हैं बेल दे कैट क्या बोलेंगे बेल दे कैट असान रहेगी बात नेक्स देखो यह 37 अब देखो डेविल आपको पता है बुरा आदमी होता है डीप सी का मतलब बहुत ही गहरी खाई तो जब आप एक ऐसी सिटूशन में फसे होए हो कि आपको पता नहीं है इदर जाओगे तो भी मरोगे उदर जाओगे तो भी मरोगे बिट्विन टू डिफिकल्ट सिटूशन तो उसको बोला जाता है बिट्विन देविल एंड डीप सी क्या बोलते हैं बिट्विन देविल एंड डीप सी यानि बहुत ही बहुत ही बुरी सिटूशन में फसे होना आगे पीछे खाई वाली सिटूशन जो होती है उसको बोला जाता है between the devil and deep sea अब समझ में नहीं आ रहा क्या करें ठीक है आगे देखो 38 पर 38 यह तो बहुत यह अच्छी एडियम लगती है बिग गन बहुत अच्छी एडियम है बिग गन का क्या मतलब बड़ा आदमी है एक ऐसा आदम है जो है बड़ा साधरन सा आदमी लगता है लेकिन आपको पता है कि यह चलती बहुत है बंदे की वो पावर है आपको पता है बीजेपी से बहुत अच्छे links establish हैं तो आपको पता है ऐसे लोग क्या होते हैं बिग गन होते हैं जिनकी influence बहुत ज़्यादा होती है बहुत जल्दी लोगों को influence भी कर सकते हैं और दबाब होता है उनका लोगों के उपर तो उसको बोलते हैं बिग गन ठीक है 39 बर्ड ओफ पैसे क्या लिखा हो गए बर्ड ओफ पैसे का मतलब क्या है बर्ड ओफ पैसे का मतलब होता है one who comes occasionally जो कभी कबार ही आता है तो इसको बोला जाता है क्या bird of पैसे जो कभी कबार ही आता है यदा कदा ही होने वाली जो चीज होती है उसको बोलते है bird of list देखो लास्ट आज की इडियम क्या लिखी हुई है बर्ड आई व्यूं कि वर्ड आई व्यूं का मतलब होता है और व्यूं करना स्कूल में आपको याद होगा जब आप जब भी मैम टेस्ट लेती थी या टीचर टेस्ट लेते तो आप बोलते हैं कि मैम एक बार एक जबते हो तो उसको बोलते हैं बर्ड आई व्यूं को देखे ये थी आपकी 40 इडियम ठीक है उमीद करता हूं मुझे सारी बाते हैं आपको समझ में आई होंगी बहुत अच्छे तरीके से और अब आपका कोई भी सवाल है उस सवाल का जबाब देने के लिए मत तयार हूं क अब हम किसी भी बात का जबाब दे सकते हैं आदमी जब अपना काम कर ले ना अपना काम अच्छे से इमानदारी से कर ले तो नेंद इतनी बढ़िया आती है इनसान को है ना सर जूम से पर क्लसे यह आपकी गोरव आपकी बैच्छेस आपके रेगुलर चल रहे हैं तो अभ ठीक है 으रो चार बज़े होती है अलग अलग सेशन अलग और grammar दीरे आपकी grammar अच्छी है जहां तक मैं जानता हूं कि आपको मैंने पिछली बार भी पढ़ाया था इसमें कोई घवराने वाली बात नहीं है ठीक है जब आपके reading बहुत अच्छी होती है तो आप grammar की छोटी-छोटी गलतिया करने लग जाते हो लेकिन कोई नहीं उसके के लिए भी कुछ करेंगे कुछ अलग से या तो ऐसा करेंगे कि errors की अलग से सीरीज चलाएंगे आपके लिए इसमें topic wise ले ले लेंगे फिर mix ले लेंगे ताकि आपकी commands बनी रहें चीज़ों को लेगा offline classes सुना है मैंने ऐसा कि 20 तारीक या सपास ऐसा सुना है लेकिन मैं guarantee उससे तो नहीं कह सकता grammar को revise grammar को revise भी करो आप और grammar को रटो बाद में पहले revise करो आप grammar को अच्छा समझो उसके understanding लेकर आओ अपने अंदर जब आप grammar की बहुत अच्छी understanding ले आओगे ना अपने अंदर आप एक बार एक concept को समझ लिया अब जैसे मानलो आपने यह समझ लिया कि prefer के साथ 2 लगता है आपकी हमारी problem से रहती है हम जी रटा मारता है कि prefer के साथ 2 लगता है लेकिन हम यह समझता नहीं कि prefer के साथ 2 क्यों लगता है अगर आपने एक बार इस बात को समझ लिया ना कि prefer के साथ 2 क्यों लगता है क्योंकि कुछ words ऐसे होते हैं जिनकी positive और competitive degree same होत अगर आपने एक बार इस चीज़ को समझ लिया तो फिर आपके लिए चीज़ां और भी बहुत असान हो जाएंगी तो संजुर इन्वा जी एरर की बात करेंगे बिल्कुल जरूर बेटा कोशिश करेंगे हम अपनी तरफ से कि आपके लिए एरर का भी दिन निकालें अब क्या कर सकता हूं इसके लिए मैं आपको हां कि कैसी कोशन साते हैं उन कोशन की प्रैक्टिस करवा सकता हूं आपको बहुत ज़्यादा ठीक है ना तो चलिए कोई बात नहीं मिलते हैं अपने नेक्स लास में मैंने सारी बातों के आपके जबाब दे दी हैं ठीक है तो अच्छी अच्छी तरह से रहा करो अपनी फैमिली में सब भी की रिस्पेक्ट किया करो मुमी पापा सब की अच्छे अच्छे दोस्त बनाया करो अच्छे लोगों के साथ रहा करो कभी किसी की बुरा करने की बारे में मस सोचा करो बहुत अच्छे बच्चे बनके रहा करो ठीक है मेरा नाम God of God है सब लोग जानते होंगे वैसे नहीं जानते हैं वो अब जान जाएं God of God मेरा नाम है आप सारी classes चेक कर सकते हैं उस प्लेइलिस्ट में मिल जाएंगी सारी classes जो फिलाल में नया session जितने भी बने होंगी सारी classes मिल जाएंगी Thank you so much प्यारी बच्चों मिलते हैं अपने कल Okay, Tata